हेलो प्यारे बच्चों, welcome to my channel. I hope आप सभी बहुत ही अच्छे होंगे। बच्चों, इस वीडियो में हम डिस्कस करने वाले हैं एस सी ई आर टी के द्वारा शुरू किए गए पठन अभियान के तहत आज हम समझेंगे हिंदी की worksheet, और ये है worksheet नंबर सात, जो कि 24 जनवरी 2022 की worksheet है। और बच्चों, ये worksheet class six, seventh and eighth के लिए है। तो चलिए इसको हम शुरू करते हैं। सबसे पहले आप यहाँ अपना नाम लिखेंगे और यहाँ आप अपनी टीचर का नाम लिखेंगे। और आज की कहानी का नाम है शेर और चूहा। बच्चों, आगे बढ़ने से पहले इस वीडियो को आप ज़रूर लाइक करें। आप चाहें तो अपने फ्रेंड्स के साथ भी शेयर कर सकते हैं और इस चैनल को भी सब्सक्राइब कर लें, जिससे आगे आने वाली सभी वीडियोस आपको बहुत ही आसानी के साथ मिल सकें। तो चलिए इसको शुरू करते हैं। एक शेर एक पेड़ के नीचे सो रहा था। अचानक एक चूहा छेद से बाहर आया और शेर के शरीर शरीर पर कूद गया। शेर ने उसे पकड़ लिया। अब आइए देखते हैं आगे क्या होता है। लेकिन कुछ सोच के बाद उसने उसे मुक्त कर दिया, यानी कि शेर ने इस चूहे को छोड़ दिया। चूहे ने शेर को धन्यवाद दिया और कहा कि एक दिन वह शेर की मदद करेगा। एक दिन शेर जाल में फंस गया। उसके बाद क्या हुआ? चूहा वहां आ गया और उसने जाल को काट दिया। शेर ने चूहे को शुक्रिया किया। तो एक दिन क्योंकि शेर ने चूहे को छोड़ दिया था, उसकी जान को बख्श दिया था, इसके बदले में चूहे ने भी शेर की मदद करी और उसके जाल को काट कर शेर को उस जाल से आज़ाद कर दिया। इस कहानी के आधार पर हमें इन प्रश्नों के उत्तर लिखने हैं। पहला प्रश्न है बच्चों कि शेर ने चूहे को क्यों छोड़ दिया? चलिए इसका उत्तर लिख लेते हैं हम सभी। तो बच्चों, क्वेश्चन नंबर वन का आप आंसर लिखेंगे कि शेर ने चूहे पर दया कर उसे छोड़ दिया होगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है कि शेर ने चूहे को शुक्रिया क्यों किया? तो आप इसका आंसर लिखेंगे कि शेर ने चूहे को शुक्रिया इसलिए किया क्योंकि चूहे ने उसकी जान बचाई थी। और उसके बाद है थर्ड क्वेश्चन, जिसमें हमसे पूछा हुआ है कि अपनी कल्पना से शेर और चूहे का चित्र बनाइए। तो यहाँ पे आप इन दोनों का ही चित्र बनाएंगे। तो बच्चों, ये थी आज की हमारी हिंदी की worksheet एंड I hope आप सभी को ये worksheet बहुत ही अच्छे से समझ में आई होगी। और बच्चों, अगर आपको वीडियो पसंद आई है तो उसको ज़रूर लाइक करें, अपने फ्रेंड्स के साथ भी शेयर करें और इस चैनल को सब्सक्राइब करें। Thank you.